बिबी ना जाने कौन सी गड़ी में मैंने तुम्हारी फ्रेंड रिक्वेस्ट अक्सेप्ट की थी पती पत्थर पढ़ गए थी मेरी भी अकल पे जो तुम्हारी डिपी को नाइस पिक कहा था बीबी मेरी अकल में भी परदा पड़ गया था जो तुम्हारे पिक पे हैंडसम लूप का कमेंट किया था पती अच्छा होता तुम्हें उसी वक्त अंफ्रेंड कर देता बीबी मैंने भी उसी वक्त तुम्हें ब्लोग किया होता तो आज ये दिन ना देखना पड़ता इतने लोगों के सामने तुम से बेश करती। dramatic के बीबी का पती हेरान ही रहए जाया बेचारा। बंगाली बाबा को आधी रात में एक खुबसूरत सी लड़की फोन करके बोली सरकाईलो खटिया जाड़ा लगी बंगाली बाबा बोली हलो कून लड़की बोली भरो मांग मेरी भरो बंगाली बाबा बिस्तर सी उठकर बोला क्या सही में मुझसे शादी करूगी लड़की इस गाने को अपनी कोल ट्यून कर बनाने के लिए एक दबाए बंगाली बाबा गुसे में उठके भागे पत्ती फोन पर पत्नी से तुम बहुत प्यारी हो पत्नी थैंक्यू जी पत्ती तुम बिल्कुल राजकुमारी जैसी हो पत्नी थैंक्यू शो मच और बताओ क्या कर रहे हो पत्ती बोला खाली बैठा था सोचा मजाख ही कर लूँ पत्नी आओ बेलन लेकर इंतिजार कर रही हूं तुम्हारा लो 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 फट्ती पत्नी पार्टी में जाते हैं पत्नी कहती है आज तू स्टेच पर ्आग लगा देंगे पत्ती बोले कि मैं चिस लाना ही भूल गया, पतनी बोली, अरे मैं डांस की बात कर रही हूं, पतनी हाँ, लेकिन तुम्हारे डांस करने पर लोग स्टेज को ही आग लगा देंगे, पती सी वादा करके बूरी फसी पतनी, पतनी मैं माई के तभी जाओंगी जब आप मुझे छोड़ने आओगे, पतनी, पतनी, तुमने मेरे साथ धोखा किया है, पतनी, क्यों जाने मन क्या हुआ, पतनी, तुमने बताया ही नहीं, कि तुम्हारी रानी नाम की पहले से ही एक पतनी है, पती, सर्शूर जी को बताया तो था कि तुझे बिलकुल रानी की तरह ही रखूंगा मैं,